ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, आइए जानते हैं धनतेरस पर कौन सी पांच पीली वस्तुएं खरीदने से धन समृद्धि का आगमन होता है और साल भर बरकत बनी रहती है। इसमें सबसे पहली वस्तु है सोना यानी गोल्ड। धनतेरस के दिन सोने के आभूषण खरीदने की परंपरा भी है। सोना माँ लक्ष्मी और बृहस्पति का प्रतीक है, इसलिए सोना खरीदने की परंपरा है। तो दोस्तों, धनतेरस के दिन आप सोने की खरीदारी कर सकते हैं। दूसरी चीज है पीतल का बर्तन यानी ब्रास पॉट। धनतेरस के दिन पीतल का बर्तन खरीदना चाहिए क्योंकि पीतल भगवान धन्वंतरी की धातु है। पीतल खरीदने से घर में आरोग्य, सौभाग्य और स्वास्थ्य की दृष्टि से शुभता आती है। पीतल गुरु की धातु है, यह बहुत ही शुभ है। तीसरी चीज जो आप धनतेरस के दिन खरीद सकते हैं वो है धनिया यानी कोरिएंडर। धनतेरस के दिन पीला धनिया खरीदना बहुत ही शुभ होता है। धनतेरस के दिन सूखे धनिया के बीज को पीसकर गुड़ के साथ मिलाकर एक मिश्रण बनाकर आप नैवेद्य तैयार कर सकते हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से धन का नुकसान नहीं होता है। धनिया को संपन्नता का प्रतीक माना जाता है, इसलिए धनतेरस को थोड़ा सा धनिया जरूर खरीदे। चौथी जो चीज़ है जो आप धनतेरस को खरीद सकते हैं वो है कौड़िया यानी शेल्स। दोस्तों, पुराने समय में कौड़िया ही सिक्के के रूप में प्रचलित थी। कहते हैं कि समुद्र मंथन के दौरान जब माँ लक्ष्मी प्रकट हुई थी तो उनके साथ कौड़िया भी थी। धनतेरस के दिन आप कौड़िया खरीदे और यदि वे पीली ना हो तो उन्हें हल्दी के घोल में पीला कर ले। बाद में इनकी पूजा कर अपनी तिजोरी में रखे। और दोस्तों, पांचवी जो चीज़ है जो आप धनतेरस के दिन खरीद सकते हैं वो है गुड़ या पीले पेठे यानी जागरी। देसी गुड़ या पीले रंग की मिठाई भी आप धनतेरस के दिन खरीद सकते हैं। तो दोस्तों, ये है वो पांच पीली वस्तुएं जो जिन्हें आप धनतेरस के दिन खरीद सकते हैं, जिससे आपके जीवन में धन समृद्धि का आगमन होगा और साल भर बरकत बनी रहेंगी। धन्यवाद।